दोस्तों, मैं हूं Meghraj और आज की इस सेशन में, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार अपने स्मार्टफोन का या रीसेट स्मार्टफोन का या factory reset स्मार्टफोन का या डिलीट हुए स्मार्टफोन का आप डेटास को किस प्रकार रिकवर करेंगे। अगर आपके फोटोज़, वीडियोज़, मैसेज जो कुछ भी अगर आपका डिलीट हो गया है, आपकी फाइल्स, आपके थीम्स जो भी डिलीट हो गया है, मोबाइल आपने factory reset कर दिया था या गलती से हो गया था, तो अगर आप अपने फ़ोन को उन चीज़ों को रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं, चाहे आपके व्हाट्सएप मैसेंजर के डेटा ही क्यों ना हो, अगर आप उसे वापस लाना चाहते हैं, वापस रिकवर करना चाहते हैं, तो यार आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि डिलीट हुए कंटेंट को, डिलीट हुए डेटास को, factory reset से डिलीट हुए स्मार्टफोन के डेटास को आप किस प्रकार रिकवर करेंगे, किस प्रकार वापस लाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए तो यार आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
इसके लिए दोस्तों आपको अपने स्मार्टफोन पर जाना है और जहां कहीं भी सेटिंग का ऑप्शन हो आपको सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने काफ़ी ऑप्शंस आएंगे। यहां पर स्क्रॉल अप करना है और आपके सामने जो एक मेन ऑप्शन मैं आपको बताने वाला हूं वह दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। क्या ऑप्शन है दोस्तों? अकाउंट एंड बैकअप्स का। एक इस जगह पर आपको क्लिक करना है अकाउंट एंड बैकअप्स पर। और किसी किसी मोबाइल में जो बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन बाहर की तरफ नजर आ जाता है तो किसी में अंदर की तरफ। जहां भी आपके स्मार्टफोन में ये अकाउंट और बैकअप का ऑप्शन आया आपको अकाउंट एंड बैकअप्स पर क्लिक कर देना है। अकाउंट एंड बैकअप पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको अपने बैकअप को रिस्टोर करना है तो यहां पर आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, ये बैकअप एंड रिस्टोर। रिस्टोर करना है, जैसे हमारा फोन factory reset हो गया था, हमें बैकअप लेना है तो इस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन अगर आपने एज ए पता नहीं कि आपने एक्सटर्नल सोर्स में बैकअप ले रखा था तो आपको यहाँ पर जाकर एक्सटर्नल सोर्स से उस चीज़ को यूज में लेना है। काफ़ी बार हमारा फ़ोन factory reset होता है तो ऑटोमेटिक हमसे परमिशन मांगी जाती है कि क्या आप अपने कंटेंट का, डेटास का बैकअप लेना चाहते हैं। तो काफ़ी व्यक्ति ऑटोमेटिकली बैकअप एक्टिवेट कर देते हैं, सेट रखते हैं। और जैसे गूगल तो अपना बैकअप को देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पर रिस्टोर का ऑप्शन देखने को मिलता है, यानी आप अपने फ़ोन को ऑटोमेटिक रिस्टोर करेंगे, री इंस्टॉल करेंगे तो आप ऑटो बैकअप यहाँ पर आ जाता है। ऑटो बैकअप यानी गूगल ड्राइव के अंदर आपका बैकअप ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है। अगर आप गूगल ड्राइव के बैकअप को रिस्टोर एंड रिकवर करना चाहते हैं तो वो भी डायरेक्टली कर सकते हैं।
अब भैया कुछ व्यक्ति कहेंगे कि हमारा जो बैकअप है वो एक्सटर्नल सोर्स के अंदर था, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक्सटर्नल सोर्स का बैकअप लेना सिखा रहा हूं। लेकिन आने वाले फ्यूचर वाली वीडियोस के अंदर अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो उन वीडियोस के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि गूगल ड्राइव से या गूगल का जो एक्सटर्नल बैकअप किस प्रकार लेंगे। तो चलिए एक्सटर्नल सोर्स पर हम क्लिक कर देते हैं, क्योंकि किसी किसी व्यक्ति ने एक्सटर्नल सोर्स पर ले रखा था। यहाँ पर हमारे सामने हमारा जो बैकअप है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक्सटर्नल सोर्स पर हमें एक बार क्लिक करना है। क्लिक करते ही थोड़ा लोडिंग में थोड़ा सा समय लग जाएगा, क्योंकि थोड़ा लोड होने में समय लग सकता है। अब यहाँ पर आपके सामने फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है बैकअप लेने का और दूसरा ऑप्शन आ रहा है रीस्टोर करने का। यहाँ पर हमारा 26 अक्टूबर का जो बैकअप है वो आ चुका है, क्योंकि इसी दिन, इससे एक दिन पहले हमारा फ़ोन रीस्टोर factory reset हुआ था। हमारा बैकअप यहाँ पर आ चुका है। अब हम सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारा ये लोडिंग लेगा जो भी बैकअप है। अब अगर आपको कितने बैकअप को लेना है, क्या एवरीथिंग यानी जितना कुछ भी बैकअप था, चाहे आपके मैसेज वैसेज सब कुछ, आप सबका बैकअप लेना चाह रहे हैं, या फिर आपको अपनी कॉल कॉन्टैक्ट मैसेज का बैकअप लेना है, या आपको कस्टम बैकअप लेना है। भैया माना कि मेरे पास इतना समय तो नहीं कि मैं सभी का बैकअप को रिस्टोर कर सकूं, क्योंकि यार अगर चलो ठीक है मैं आपको सभी का बता देता हूँ, कुछ व्यक्ति ने नहीं भैया मैं तो सभी का बताइए, तो सभी पर हमने एवरीथिंग पर क्लिक करके यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया है। अब हमारा यहाँ से जो बैकअप है ना वो स्टार्ट हो चुका है लेना। अब ये बैकअप आने में थोड़ा सा समय लग सकता है, आफ्टर 6 मिनट बताया इन्होंने, 6 मिनट के अंदर हमारा full on backup as a restore हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि रीस्टोर बैकअप का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलता है, तो हमारा बैकअप 6 मिनट के अंदर रीस्टोर हो जाएगा और फिर हम अपने इंटरनेट को बैकअप को यूज में ले पाएंगे। तो दोस्तों ये कुछ इस टाइप से यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो आप भी अपने स्मार्टफोन का बैकअप लेना चाहें तो यहाँ से ले सकते हैं। फिलहाल हमें बैकअप लेने की जरूरत नहीं है, एक एजुकेशन पर्पज से ले रहा था मैं, इसको स्टॉप कर देता हूं। इस टाइप से अगर आप अपने स्मार्टफोन का बैकअप लेना सीखना चाहते हैं तो इस मेथड को यूज करके आप अपने किसी भी स्मार्टफोन का बैकअप ले सकते हैं। अब कुछ व्यक्ति कहेंगे कि भैया हमारा बैकअप एक्सटर्नल सोर्स में नहीं है, वो गूगल ड्राइव के अंदर हो सकता है या कहीं हो सकता है, हमें मालूम नहीं है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले वीडियोज में मैं आपको इस प्रॉब्लम का समाधान भी बता दूंगा। तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज के लिए, नॉलेजेबल वीडियोज के लिए, ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यह वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का प्रेम पूर्वक दिल से हार्दिक धन्यवाद। Thank you again watching in this video, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। Thank you.